हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं sudip और आप लोग देख रहे हैं TACNICAL sudip। लेके आ गया हूं आप लोगों के लिए बढ़िया टेक न्यूज़। चलिए फास्ट न्यूज़ की तरफ नज़र डालते हैं। पहली खबर निकल के आती है दोस्तों, पहली खबर निकल के आती है हवाई की तरफ से आने वाले उनका 5G network के बारे में। हवाई की तरफ से ऐसा खबर आ रहा है कि आने वाले समय में उनका 5G network आने वाले हैं। क्या खबर आता है आने वाले समय में आप लोगों को पता चल जाएगा। दोस्तों दूसरा खबर की तरफ नज़र डालते हैं। दूसरा खबर निकल के आती है निंटेंडो की तरफ से। दोस्तों आप भी गेम खेलने की शौकीन हो तो इस खबर आपके लिए बहुत ज़रूरी हो रहा है। दोस्तों वैलेंटाइंस डे में आप लोगों के लिए निंटेंडो लेकर आ गए हैं उनका थ्री डी एस गेमिंग कंट्रोल, जहां पे आप लोगों के लिए सेल मिल रहा है। और अगर आप लोग भी उसे बाई करना चाहते हैं तो जाइए और शॉपिंग कीजिए। दोस्तों मोटो ने लेकर आ गए हैं उनका new smartphone Moto E seven power. और अगर उनका प्रोसेसर की बात करें तो MediaTek P twenty two chipset के साथ four G B RAM and अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ट्वेल्व नैनोमीटर के साथ एंड टू पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज़ के साथ। आने वाले समय में इस फ़ोन का क्या खबर आए दोस्तों इस चैनल में आप लोगों को पता चल जाएगा। दोस्तों वीवो यहाँ पर कमाल कर दिया। वीवो ने लेकर आ गए हैं उनका new folding phone जो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। दोस्तों इस फ़ोन को लेके आपके मन में क्या सवाल है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर फ्यूचर में इस फ़ोन के कुछ स्पेसिफिकेशन मुझे मिले तो आप लोगों को मैं ज़रूर बता दूंगा। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आती है realme की तरफ से आने वाले उनका ईयरफोन्स के बारे में, जिसका नाम है realme next earbuds, जो बनाया गया है फ्यूचर के लिए। आने वाले समय में इस ईयरफोन्स के क्या स्पेसिफिकेशन है मैं आगे चलते बता दूंगा। दोस्तों नोकिया ने लेकर आ गए हैं उनका न्यू 4g smartphone, जिसका नाम है Nokia 6300। दोस्तों जिसका अभी सेल चल रहा है US में। दोस्तों इसका थोड़ा स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं। 2.4 इंच LCD panel, 320 into two hundred forty pixel resolution के साथ, four G B storage and one thousand five hundred M H की बैटरी। दोस्तों इस स्पेसिफिकेशन जानकर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। दोस्तों आज की टेक न्यूज़ यहीं पे ही ख़त्म करते हैं। इस सब खबर जान के आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। जय हिंद दोस्तों।